आज मैं बनाने जा रही हूँ मिर्ची के रुंदे की खट्टी सी चटपटी सी मसालेदार सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब बनती है ये सब्ज़ी। एक बार इसको खाएंगे तो सब्ज़ी खा, दूसरी सब्ज़ी खाना भी भूल जाएंगे। तो welcome to my channel Reena's kitchen Hindi. तो मैं बनाने जा रही हूँ मिर्ची के रुंदे की सब्ज़ी। तो ये सबसे ज़्यादा कहाँ बनाई जाती है आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और लगती है बहुत ही टेस्टी और चटपटी सी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो जो इंग्रेडिएंट लगेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर मैंने धनिया लिया एक चम्मच, नमक स्वादानुसार, सौंफ लिया एक चम्मच, हल्दी पाउडर और काला नमक, राई और जीरा। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में ऐड करेंगे यहाँ पर ऑयल एक से दो टेबल स्पून और तेल को होने देंगे गरम। तो मिर्ची के रुंदे हैं तो बिल्कुल तेल थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, जो नॉर्मल सब्ज़ी बनाते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। तो यहाँ पे मैंने मिर्ची को गोल गोल शेप में काटी है और ये मिर्ची किस किस लिए काटी वो मैं आपको बताऊंगी आगे। और करोंदे भी काट लिए, उनके बीज बिल्कुल बीच में से निकाल लिए हैं और यहाँ पे मसाले भी रेडी हैं। तो जो करोंदे को काटते हैं तो उसके बीज का जो बीज है वो आप हटा सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले एक चम्मच जीरा ऐड करूँगी और इसी के साथ राई ऐड करूँगी, चौथाई चम्मच राई। तो जीरे और राई को लगने देंगे तड़का। तो ये तो सबसे ज़्यादा राजस्थान में बनाई जाती है, तो इसको अलग-अलग जगह अलग-अलग नाम से बोला जाता है। तो आपके यहाँ पे क्या बोलते हैं मुझे आप ज़रूर बताना। तो यहाँ पे देखिए मिर्ची, राई और जीरे को तड़का लग चुका है। तो देखिए हल्का हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है जीरे का। इस स्टेज तक ही इसको तड़का लग, लगाना है। और सौंफ ऐड करने जा रही हूँ आधी चम्मच। इसी के साथ यहाँ पर ग्रीन चिल्ली ली है तो ग्रीन चिल्ली भी ऐड कर देंगे। तो मैं बनाने जा रही हूँ मिनिमम वन एक से दो जनों के लिए मिर्ची करोंदे। आप उसी क्वांटिटी के हिसाब से मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो एक बार इसको फ्राई करेंगे मिर्ची करोंदे को तेल में। तो यहाँ पर मसाले ऐड करूँगी। तो सबसे पहले हल्दी पाउडर ऐड करने जा रही हूँ, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है। और इसी के साथ धनिया पाउडर ऐड करेंगे यहाँ पर आधी चम्मच। और नमक ऐड करने जा रही हूँ, आप नमक स्वादानुसार ले सकते हैं। चौथाई चम्मच नमक ऐड किया है। तो एक बार मसालों को तेल के साथ अच्छे तरह से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए करोंदे मिर्ची में प्रोसेस यही है कि मिर्ची पहले डलती है। तो देखिए यहाँ पे मैंने बिल्कुल बीज के बीज निकाल लिए हैं और एक बार मिला लेंगे, तेल को फ्राई कर लेंगे, क्योंकि अगर करोंदे पहले डाल देते हैं तो मिर्ची बिल्कुल फ्राई नहीं हो पाती है, सब्ज़ी नहीं बन पाती है, मिर्ची कच्ची रह जाती है। तो यहाँ पे एक बार मिला लेंगे इसको।
मिलाने के साथ ही देखिए, आप चाहें तो इसको बड़ी बड़ी शेप में भी काट सकते हैं मिर्ची को। और यहाँ पे इसको पकाने के लिए हम करीबन इसको ढक कर रखेंगे एक से दो मिनट के लिए। तो देखिए मिर्ची करोंदे की सब्ज़ी लगती है बिल्कुल इस तरह से। देखिए बिल्कुल कलरफुल लगती है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटी सी लगती है। तो यहाँ पर ढक्कन हटा लेंगे, एक बार एक मिनट हो चुका है। तो देखिए पूरा तेल सेपरेट हो चुका है और एक मिर्ची गल भी चुकी है। देखिए जो बड़ी वाली मिर्ची है वो फ्राई हो चुकी है यहाँ पर। तो मिला लेंगे एक बार इसको मसाले के साथ, जो जो भी शुरू में मसाले डाले वो मिर्ची करोंदे के अंदर तक एब्जॉर्ब हो चुके हैं। तो यहाँ पे नमक ऐड किया है, चौथाई चम्मच काला नमक ऐड करने जा रही हूँ। यहाँ पे मैं नॉर्मल नमक नहीं ऐड कर रही हूँ, अगर काला नमक नहीं है तो आप नॉर्मल नमक भी ऐड कर सकते हैं। तो चला लेंगे इसको और चलाने के बाद यहाँ पर मिर्ची करोंदे की झटपट बनने वाली सब्ज़ी बिल्कुल बनकर है तैयार। तो अब मैं करने जाऊँगी इसकी सर्विंग सर्विंग प्लेट में। और इस सब्ज़ी को आप स्टोर करके भी रख सकते हैं, एक से दो दिनों तक बिना फ्रिज के ये स्टोर रह सकती है। और खाने में आप आलू की सब्ज़ी, दाल वगैरह के साथ में साइड में इस सब्ज़ी को बना सकते हैं, क्योंकि ये सब्ज़ी खाई जाती है बिल्कुल चटनी की तरह। लेकिन हम लोग तो इस चटनी को जैसी सब्ज़ी को भी सब्ज़ी की तरह ही खाते हैं, क्योंकि बहुत ही टेस्टी लगती है और मसालेदार होती है, तो बड़ा टेस्टी सा स्वाद लगता है। तो यहाँ पे मैंने जो ग्रीन चिल्ली इसमें फ्राई करके डाली है वो ड्राई वो की है डेकोरेशन के लिए। तो यहाँ पर देखिए ये झटपट बनने वाली सब्ज़ी बिल्कुल मिर्ची करोंदे की बनकर है तैयार। तो वीडियो अच्छा लगे हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। तो इसी तरह से आप बहुत ही टेस्टी टेस्टी और लाजवाब सब्ज़ी बना सकते हैं। और इस सब्ज़ी को बनाएंगे एक बार तो आप दूसरी सब्ज़ी को बनाना भूल जाएंगे। तो मिलती हूँ मैं आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो रेसिपी में। Bye bye.